नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Aman Prayas GK GS में। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आपका एसएससी सिलेक्शन पोस्ट 2024 में जो आपका phase 12 का एग्जाम हुआ था उसका रिजल्ट है जो कि आपका कब तक आने की संभावना है। ठीक है, अब आप लोग बोलिएगा
कैसे हो सकता है ये? मजाक बना रखा है इन लोगों ने।
कि क्या आपका एसएससी में कोई रिश्तेदार बैठा है या एसएससी के द्वारा आपको कोई मेल आया है कि इस तारीख को रिजल्ट है जो कि आपका आएगा। ठीक है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है फ्रेंड्स। ठीक है, इस वीडियो में जो भी हम लोग बात करेंगे, जो भी डेट्स को लेकर हम लोग बात करेंगे वो आपका पिछले साल लो पर आधारित होगा, यानी कि विगत वर्षों में आपका SSC selection post phase A का जो एग्ज़ाम होता आया है, 11 का, 10 का, 9 का, उसका क्या ट्रेंड रहा है, आपका लास्ट एग्ज़ाम कब था और आपका जो रिजल्ट है वो कब तक आया है, इन दोनों डेटों के बीच में आपका कितना दिनों का गैप था। ठीक है, तो हम लोग पिछले 3 सालों के डेटा को देखेंगे और एक आपका एवरेज निकालेंगे और उससे अनुमान लगाएंगे कि आपका जो selection phase selection post phase 12 का जो रिजल्ट है वो आपका कब तक आएगा, साथ में आपका एक्सपेक्टेड क्या कट ऑफ रहने वाला है उसके बारे में बात करने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं फ्रेंड्स। बिना किसी तरीके से पहले चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अगर सब्सक्राइब कर लिए होंगे तो नोटिफिकेशन बेल कॉल पर क्लिक कर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा। लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं फ्रेंड्स आपका टेक्स्ट बुक पर चल रहे फ्यूचर ऑफिसर सेल के बारे में। अगर इस सेल के दौरान आप अगर इनका ईयरली का टेक्स्ट बुक पास प्रो लेते हैं तो आपको मात्र और मात्र पाँच सौ सत्ताईस रुपये में ये पाँच है जो कि देखने को मिलेगा। अगर आप coupon code A P G use करते हैं तो आपको यहाँ पर बारह परसेंट का एक्स्ट्रा ऑफ मिलेगा, जो कि पहले दस परसेंट का मिलता था। साथ में अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आप इनसे इनका अपना फुल रिफंड भी ले पाते हैं। जिनको टेक्स्ट बुक के बारे में मालूम नहीं है उनको बता दें कि टेक्स्ट बुक आपको सभी एग्जामों का आपको मॉक प्रोवाइड कराता है। मॉक यानी आप जो एग्जाम देने जाते हैं उस लेवल का क्वेश्चन और उस लेवल का इन्वायरमेंट आपको टेक्स्ट बुक उपलब्ध कराता है। साथ में किसी भी एग्जाम का अगर पी वाई पीज अगर आप उसको देखना चाहते हैं उसको भी आप मॉक के तौर पर देना चाहते हैं, ठीक है, तो वो भी आपको प्रोवाइड कराता है। ठीक है, टेक्स्ट बुक पर आपको एसएससी, बैंक, रेलवे, डिफेंस या आप स्टेट लेवल का कोई एग्जाम का तैयारी करते हैं उन सभी एग्जामों को मिला दें तो यहाँ पर 800 प्लस एग्जामों का 80,000 प्लस मॉक टेस्ट के साथ साथ आपको 17,000 प्लस पी वाई क्यू भी देखने को मिलता है। अगर आप सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं, एमटीएस का तैयारी कर रहे हैं या रेलवे का तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, तो उन सभी एग्जामों में आपको जो टेक्स्ट बुक है फायदेमंद होगा। ठीक है, अगर आप इनका पास परचेज करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और कमेंट सेक्शन में भी पिन किया हुआ रहेगा। ठीक है, जैसा कि आपको अभी आगामी जो एग्जाम है आपका सीजीएल का है, ठीक है, तो पिछला बार पिछला बार जब आपका सीजीएल का जो एग्जाम आपका हुआ था, ए, ठीक है, तो वहाँ पर जिन लोगों ने मॉक को दिया था और जिन लोगों ने एग्जाम को दिया था वहाँ पर जो क्वेश्चन है आपको लगभग लगभग सेम देखने को मिला था, जिसका कुछ एग्जाम्पल यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। ठीक है, इसी प्रकार से अगर आप किसी भी एग्जाम का तैयारी करते हैं, किसी एग्जाम का मॉक मॉक टेस्ट लगाते हैं तो उन एग्जामों में आपको आप एग्जाम देने जाते हैं तो वहाँ यहाँ से आपको मॉक से क्वेश्चन जो कि देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। ठीक है, तो जो भी लोग लेना चाहते हैं, परचेस करना चाहते हैं, आप लोग एक बार परचेस कर लीजिएगा, क्योंकि आपके आगामी दिनों में बहुत सारे एग्जाम आपकी प्रतीक्षा कर रहे हैं और सिलेक्शन आपका उसी का होगा जो कि बहुत ही मजबूती तौर पर आप अगर तैयारी करते रहेंगे तब और मॉक टेस्ट लगाते रहेंगे तब। ठीक है, तो कूपन कोड APG जरूर यूज कीजिएगा। चलिए हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं।
सो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि पिछले साल जो आपका 2023 में आपका SSC selection post phase 11 का जो एग्जाम हुआ था उसका क्या आपका डेटा रहा है, ठीक है। तो इसका जो लास्ट डेट था जो कि अप्लाई करने का वो था आपका 27 मार्च 2023, जिससे आपको कोई भी लेना देना नहीं है, ठीक है। साथ में करेक्शन डेट की बात करेंगे तो 3 से 5 अप्रैल तक था, इससे भी आपको लेना देना नहीं है। आपको जो लेना देना है वो अब है कि आपका जो इसका सीबीटी जो एग्ज़ाम आपका हुआ था वो फ्रेंड्स आपका हुआ था 27 से लेकर 30 जून 2023 के बीच, यानी कि जो आपका एग्ज़ाम स्टार्ट हुआ था वो आपका 27 जून को हुआ था और आपका 30 जून को समाप्त हुआ था, ठीक है। और इसका जो रिजल्ट है वो आपका कब आया है, तो रिजल्ट इसका आपका आया था 14 सितंबर 2023 को, ठीक है। अगर इन दो डेटों के बीच में आपका कितना दिनों का गैप था, तो ये गैप आपका था छिहत्तर दिनों का, ठीक है। छिहत्तर दिनों का कहें तो दो महीना पंद्रह दिन का आपको गैप देखने को मिला था आपका SSC selection post phase 11 में, जो कि आपका पिछले वर्ष एग्जाम हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो गैपिंग का जो डे है उसको आप लोग ध्यान में रखते चलिएगा। अब हम लोग देखते हैं कि आपका सिलेक्शन पोस्ट जो टेन का जो एग्जाम आपका हुआ था 2022 में उसका क्या कुछ रहा है, ठीक है। तो इसका जो लास्ट डेट था अप्लाई करने का फॉर्म का हुआ था आपका तेरह छः दो हज़ार बाईस, यानी कि तेरह जून 2022, ठीक है। इसका जो सीबीटी जो एग्जाम आपका हुआ था वो आपका एक से लेकर पाँच अगस्त के बीच हुआ था 2022 में, यानी कि एक अगस्त से आपका एग्जाम शुरू हुआ था और पाँच अगस्त तक आपका एग्जाम चला था, ठीक है। इसके बाद इसका जो रिजल्ट जो अवेलेबल हुआ था वो दोस्तों आपका तेईस बारह दो हज़ार बाईस को हुआ था, यानी कि तेईस दिसंबर 2022 को रिजल्ट आपका आया था, ठीक है। जो कि अपने आप में एक बहुत लंबा गैप है, जो कि गैप आपका 140 दिनों का था, यानी कि चार महीना 18 दिनों का गैप था, ठीक है। तो गैप को देखते रहिएगा। इसके अलावा selection phase four SSC selection post phase nine की बात करेंगे, जो कि आपका 2021 में एग्जाम हुआ। इसका जो लास्ट डेट था फॉर्म अप्लाई करने का वो था आपका 25 अक्टूबर 2021, यानी कि 25 दस दो हज़ार इक्कीस। इसका जो सीबीटी जो एग्जाम का डेट था, यानी कि इसका एग्जाम आपका हुआ था 2 फरवरी से लेकर 10 फरवरी के बीच, यानी कि 2 से एग्जाम आपका शुरू हुआ था और आपका 10 फरवरी तक चला था, ठीक है। इसके बाद इसका जो एग्जाम था आपका यूपी रीजन का आपका अलग हुआ था, ठीक है। बाकी सब रीजन का 2 से 10 फरवरी के बीच हुआ था, लेकिन जो यूपी रीजन का जो एग्जाम था वो दोस्तों आपका 14 से 16 मार्च तक चला था, यानी कि 16 मार्च को आपका एग्जाम समाप्त हुआ था। एक तरह से हम लोग मान के चलते हैं कि आपका एसएससी सिलेक्शन पोस्ट 9 का जो एग्जाम दो इक्कीस में हुआ था वो दोस्तों आपका 16 मार्च को समाप्त हुआ, 2 फरवरी से शुरू हुआ था, ठीक है। लेकिन इसका जो रिजल्ट है वो दोस्तों आपका कब आया, तो इसका रिजल्ट दोस्तों आपका आया था एक सात दो हज़ार बाईस को, यानी कि 1 जुलाई 2022 को। तो 16 मार्च से लेकर 1 जुलाई के 1 जुलाई के बीच में हम लोग देखें कि कितना दिनों का गैप था, तो ये गैप था फ्रेंड्स आपका 107 दिनों का, ठीक है, यानी कि 3 महीना 15 दिन का यहाँ पर आपको गैप देखने को मिला था, ठीक है। तो यहाँ पर 3 सालों का गैप आप लोग यहाँ पर देख लिए होंगे। पिछले साल दो तेईस में आपका 76 दिनों का था, जो कि सबसे कम था। इसके अलावा 2022 की बात करते हैं तो आपका 40 दिनों का था, और 2021 में बात करते हैं तो ये गैप आपका 107 दिनों का रहा है, ठीक है।
तो आप लोग को अनुमान लग गया होगा कि आपका जो रिजल्ट है आपका लास्ट डेट ऑफ एग्जाम से लेकर मिनिमम कितना दिनों में आ सकता है। तो मिनिमम हम लोग मान के चलते हैं पचहत्तर दिन और मैक्सिमम मान के चलते हैं डेढ़ सौ दिन, ठीक है। तो 2024 की बात करते हैं तो 2024 में आपका क्या क्या डेट रह सकता है रिजल्ट आने का, ठीक है। तो 2024 को देखिए, 2024 की बात करते हैं तो 2024 में आपका SSC selection post phase 12 का एग्जाम हुआ है। वैकेंसी की बात करते हैं तो दो हज़ार चार सौ सॉरी दो हज़ार उनचास वैकेंसी था। टोटल फॉर्म फिल की बात करते हैं तो फॉर्म फिल आपका तीस लाख हुआ है, जिसमें से टेंथ लेवल का बारह लाख बहत्तर हज़ार, ट्वेल्थ लेवल का दस लाख उनहत्तर हज़ार और ग्रेजुएशन लेवल का दस लाख तीस हज़ार फॉर्म फिल हुआ है, ठीक है। तो इसका जो लास्ट डेट था फॉर्म को अप्लाई करने का वो था आपका छब्बीस तीन दो हज़ार चौबीस, यानी कि छब्बीस मार्च दो हज़ार चौबीस को। इसका जो सीबीटी जो एग्जाम आपका हुआ है वो हुआ है आपका 20 से लेकर 26 जून के बीच में हुआ है, यानी कि 26 जून को एग्जाम आपका समाप्त हुआ था और 2 अप्रैल को आपका इसका आंसर की भी आ गया था, ठीक है। इसके बाद रिजल्ट आपका इसका कब कब आ सकता है उसकी एबिलिटी को देखें तो अगर हम लोग मान के चलते हैं कि आपका 26 जून से लेकर अगर मिनिमम 75 दिन भी एसएससी लेता है, ठीक है, 75 दिन भी अगर आपका एसएससी लेता है तो ये रिजल्ट आपको 9 सितंबर 2024 को आने की संभावना है, ठीक है। लेकिन हम तो कोई भगवान है नहीं कि आपको हम 9 सितंबर बता दिए तो 9 सितंबर को ही रिजल्ट आएगा, ठीक है। ये जो डेट है आपका 75 से 80 दिन भी हो सकता है, ठीक है। अगर आपका 75 से 80 दिन हुआ, ठीक है, 75 से 80 दिन हुआ तो ये रिजल्ट दोस्तों आपको 9 से लेकर 15 सितंबर के बीच में देखा जा सकता है, जो कि पिछले साल का ट्रेंड रहा है, ठीक है। पिछले साल भी आपका छिहत्तर दिन लगा था, तो ज़्यादा जो चांस है आपका 75 से 80 दिन आपका 2024 में भी लगना है और आपका रिजल्ट 9 से लेकर 15 सितंबर के बीच में आने की संभावना है, ठीक है। इसके बाद अगर मान के चलते हैं कि एसएससी आपका पचहत्तर दिन नहीं सौ दिन लेता है, जो कि जिसका चांस कम है, ठीक है। तो अगर आपका एसएससी 100 से 110 दिन भी लेता है आपका रिजल्ट को पब्लिश करने में, 100 से 110 दिन भी लेता है आपका रिजल्ट को पब्लिश करने में, तो ये रिजल्ट दोस्तों आपका 4 अक्टूबर से लेकर 14 अक्टूबर के बीच में आने की संभावना है, अगर 100 दिन प्लस लेता है तब। लेकिन बात वही है कि 2022 में आपका जो रिजल्ट आया था वो आपका 140 दिनों के बाद आया था, ठीक है। तो अगर हम लोग 140 दिन भी मान के चलते हैं तो 140 दिन भी मान के चलते हैं तो आपका रिजल्ट 13 नवंबर 2024 के बाद देखने को मिलेगा, ठीक है। अगर आपका एसएससी 140 से 150 दिन लेता है तब, ठीक है, 140 से 150 दिन लेता है तब 13 से आपका 23 नवंबर के बीच रिजल्ट देखने को मिलेगा, जिसका चांस बहुत ही कम है, ठीक है। आपका 2022 में कुछ बातें रही होंगी जिसके कारण आपका लेट रिजल्ट को लेट से पब्लिश किया गया था, लेकिन ज़्यादा तो चांस है आपका कि आपका रिजल्ट 75 से 80 दिनों के बाद, यानी कि 9 से 15 सितंबर के बीच भी कभी भी आपका आ सकता है, ज़्यादा चांस यही है, ठीक है। इसके बाद थोड़ा सा देख लेते हैं कि आपका 2022 में या 23 में क्या कुछ रहा है। Last date of apply, last date of form को अप्लाई करने का सीबीटी एग्जाम जो स्टार्ट हुआ था उसके दिनों का गैप देखते हैं तो आपका 2023 में आपका बिरानवे दिनों का गैप था। 2022 में देखिए सबसे जो आश्चर्य करने की बात है कि आपका जो लास्ट डेट था अप्लाई करने का फॉर्म का और सीबीटी जो आपका एग्जाम स्टार्ट हुआ था उसमें मात्र मात्र 49 डेज़ का ही गैप था, लेकिन रिजल्ट आपका बहुत देरी से आया था, ठीक है। और पोस्ट 9 की बात करते हैं तो इसमें आपका दो सौ पैंसठ दिन लगा था, ठीक है, यानी कि पचहत्तर, सॉरी पच्चीस अक्टूबर को आपका लास्ट डेट था अप्लाई करने का और एग्जाम आपका स्टार्ट हुआ था 2 फरवरी को। हालांकि इससे हमको हमें कोई लेना देना नहीं है, हमें हमें जो लेना देना है वो दोस्तों आपका सीबीटी एग्जाम का एंड डेट से और आपका जो रिजल्ट का एबिलिटी हुआ उससे है। तो आपका वही है 75 दिनों का समय तो आपको लगना है, तो 75 से अस्सी दिन आपका रिजल्ट जो कि आपको आ जाएगा, जो कि पिछले साल भी आपका ऐसा ही ट्रेंड रहा था, ठीक है। तो हम लोग ज़्यादातर पिछले साल का ही ट्रेंड मान के चलते हैं, ठीक है। एक एग्जाम्पल के तौर पर लें तो आ, मान के चलते हैं कि जो आपका कल आप मान लीजिए किसी चीज़ का फिजिकल कर रहे हैं, ठीक है, आप मान के चलते हैं कि आप छः मिनट में एक किलोमीटर कल दौड़ रहे हैं, ठीक है, तो आज भी तो उसी के आसपास ही आपका इफिशिएंसी रहेगा। ये तो नहीं है कि आप दो साल पहले आप पंद्रह मिनट में एक किलोमीटर दौड़ते थे तो उसका इफिशिएंसी गिनाएगा, उसका तो नहीं गिनाएगा, गिनाएगा तो आपका कल का ही, ठीक है। तो वैसा ही हम लोग लेके चलते हैं कि 2024 का जो आपका रिजल्ट है आपका 2023 के आसपास के ट्रेंड को ही देखते हुए मिलेगा। तो पचहत्तर से अस्सी दिनों में तो 9 से लेकर 15 सितंबर के आसपास आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं कट ऑफ के बारे में। तो इसका कट ऑफ के बारे में बात करना है कि पहाड़ पर चढ़ना है, ठीक है, बिना ऑक्सीजन का, फिर भी आपको कट ऑफ है जो कि आपको एक पीडीएफ दिया जाएगा। उससे पहले दोस्तों आप यहाँ पर वैकेंसी देख लीजिए कि आपका पोस्ट 23, पोस्ट टेबल 11 में वैकेंसी आपका पाँच हज़ार तीन सौ उनहत्तर था और पोस्ट 22 में आपका दो हज़ार पैंसठ वैकेंसी था और पोस्ट 9 में आपका बत्तीस सौ था, ठीक है, यानी कि पोस्ट 10 में 2000 था, 9 में 3000 समथिंग था। इसके बाद आपका बात करते हैं 24 में, तो ये ये आपका दो हज़ार उनचास, यानी कि आपका जो कट ऑफ है ना वो आपका कहीं ना कहीं 2022 के आसपास ही देखने को मिलेगा। जितना 2022 में आपका रहा था उतना ही कट ऑफ आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, कि क्योंकि 2022 में वैकेंसी आपका आसपास ही था और चौबीस में वैकेंसी आपका उसी के आसपास है, बस 10-15 का अंतर ही है, ठीक है। तो ये चीज़ है। इसके बाद अगर आप जानना चाहते हैं कि आपके आपके अपने अपने कैटेगरी में अपने अपने पोस्ट के लिए क्या क्या कट ऑफ जा सकता है, तो उसके लिए दोस्तों आप इस पीडीएफ को देख सकते हैं। पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। इसके अलावा अगर हो सकेगा तो उसको हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डालने का प्रयास करेंगे, जहां से आप लोग इसको डाउनलोड करके आप अपने अपने पोस्ट का और अपने अपने सॉरी अपने अपने पोस्ट का और अपने अपने लेवल का, यानी कि ग्रेजुएशन लेवल, टेंथ लेवल और अपने अपने कैटेगरी का आप expected cut off है जो कि जान सकते हैं। ये आपका बढ़ते क्रम से घटते क्रम में दर्शाया गया है। जैसा कि आप पहला देख रहे होंगे कि ग्रेजुएशन लेवल का था और मार्केटिंग असिस्टेंट का जो कट ऑफ है सबसे हाई जाने की संभावना है एक सौ पैंसठ और कैटेगरी का, ठीक है। उसी प्रकार से अगर हम नीचे जाते हैं तो सबसे लो जो कट ऑफ आपका जाने की संभावना है आपका ग्रेजुएशन लेवल का, वो दोस्तों आपका किस कैटेगरी का जाने की संभावना है और किस पोस्ट का है, तो उसको भी आप लोग यहाँ पर एक बार देखने का प्रयास कीजिएगा। ऐसे तो पीडीएफ आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप ग्रेजुएशन लेवल का देख सकते हैं, मेडिकल लेबोरेटरी एंड टेक्नोलॉजिस्ट का यूआर कैटेगरी का संतावन पॉइंट सेवन जाने की संभावना है। उसी प्रकार से आप अपने हायर हायर सेकेंडरी का, इसके अलावा टेंथ लेवल का भी यानी कि मैट्रिकुलेशन का भी देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। अब बाकी वीडियो पसंद आया है वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अगर चैनल पर नहीं होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।